आज है हमारे पास HP x360 281 टेच लेप्टॉप नाम है HP पविलियन नाम ही काफी है HP पविलियन x360 14 इंटेल का एक फूल जन प्रोसेसर के साथ आता है 16GB RAM है यह लप्टॉप ना उन लोग के लिए टार्गेट किया गया जो कॉलेज स्टूडेंट है यह जो मेडिकल के स्टूडेंट है नोट्स मेकिंग यह सब टास्क करना है या फोटो सॉप इलस्ट्रेटर यह सब सॉप्टर में वर्क करना चाहते है अब सारी स्पेक्स यहीं थोड़ी बता देंगे यार पहले डबा खोल लेते हैं अब तो वेल गजज यह है एच्पी पोविजन एक्स त्री सिस्टी अब टू इन वन बोलने का जरूरत नहीं पढ़ना चाहर यहां से आप जान सकते हैं यह टच लेप्टॉफ है तो हमेशा की तरह लट सवा लू करता है इस्पेसिफिकेसर अपग्रेट्स ऑप देस एच्पी पविलियान एक्स त्रे सिक्स्टी यहां पर आपको इंटेल का लेटेस्ट आइप ट्रेफ यह नवान तू त्री वाइप यू प्रोसेसर देखनों म 512GB का PCIe NVMe M.2 Gen3 SSD देखनों मिल जाता है SSD के एक ही slot present है तो इनकेस अगर आप अपग्रेट करना चाहे तो रिप्लेस करके मैक्जिमम 2TB तक SSD लगा पाएंगे and SSD कर रिदी स्पीड है 2857 Mbps and right speed is 2738 Mbps and how we can forget about the graphics यहाँ पर आपको Intel Iris XC integrated graphics देखनों मिलता है with the 7.9 GB shared GPU memory Wi-Fi 6C का एकदम latest connectivity देखनों मिलता है along with that यहाँ पर 6 GHz का frequency band भी supportable है and Bluetooth version is 5.2 combo and यहाँ पर Windows E-Learn Home single language का operating system दिया गया है and MS Office Home and student version 2021 भी present है साथ में Alexa जी भी साथ आती है and M-Cafe Antivirus का 30 days का trial देखनों मिल जाएगा so यह laptop मेरे को provide किया है even electronics दक्षिन गंगोत्री सुपेला भी लाई so अगर आप भी दूरुपिला राइपूर या चत्तिय ज़र से बिलाओं करते है then definitely visit there यहाँ वहाँ पर आपको सभी ब्रेंड्स के laptop desktop all-in-one PC सभी IT equipment देखनों मिल जाएगा at very good price नीचे आपको description में address and contact number देखनों मिल जाएगा definitely you can check out five minutes later so दोस्तों यह है HP Pavilion X360 Space Blue color में आता है दिखने में काफी ज्यादा premium लगता है हमेशा की तरह है HP वाले तो जादा design change करते ही नहीं है HP की in-center branding देखनों मिल जाते हैं the minimal way काफी ज्यादा sign करते हैं दिखने में overall खुबसूरत लगता है हां build quality सुन लो यहां पर आपको PC ABS का build quality देखनों मिलता है that means polycarbonate acrylonitrile butadene styrene laptop में top lid flex and keyboard flex 4 are very negligible मतलब ताबड तोड़ build quality and pavilion मतलब नाम ही काफी back panel देख लो आर plastic build के साथ आता है बड़े-बड़े air intake winds देके हैं हवा लेने के लिए along with that दो बड़े-बड़े riser हैं to protect your laptop from the scratches and यहाँ पर MS Office के sticker and Windows Elon का hologram देखनों मिलता है along with that 2 watt के 2 bottom comparing speaker देखनों मिलता है with the bang and all upson audio laptop का बेडिना काफी ज्यादा अच्छा दिया गया है यहाँ पर जो cutouts है pavilion की branding है and hinge वाले portion में जो cutout दिया गया है काफी ज्यादा premium लगता है और अच्छी बात यह laptop 360 डिग्री रोटेट हो जाता है इसलिए इसका exhaust wind यह वाले portion में दिया गया है normal non-dutch वाले laptop देखोगे तो वहाँ पर आपको डिस्प्ले के नीचे air exhaust wind दिया जाता है यह laptop 1.51 kg के साहँ आता है काफी ज्यादा handy है अगर आप college student है office holder है daily travel करते है देन उस perspective to say this gonna be the best laptop बट लेपटोप वरनेंट से उपर नहीं होता इसलिए नहीं होता होगा बागी यह laptop में screen wobbling एकदम negligible है हिंस तो अच्छा रहे गई क्योंकि 360 degrees rotate होता है यहां पर एकदम solid study हिंस दिया गया है जिससे laptop में कोई फर्क नहीं आए गाए अप अराम से पास से दस साल इसली laptop को यूज कर पाएंगे यहां पर जो cutouts दे गए है curves हो काफी ज्यादा elegant है जो और और लेपटॉप की लुक को काफी ज्यादा premium बना देता है तो देख लो laptop के अंदर की सुंदलता palm rest area as gray color में देखनो मिलता है with the textured finish and pavilion की branding देखनो मिलते है इन वेरी sophisticated वे along with that whole चोटे चोटे rubber grip दिया गया है तो प्रोटेक्ट वार टेच डिस्प्ले फ्रॉम स्क्रेचस साइनी वे में hp की branding दीगी है बैजल काफी ज्यादा थीन है यहां पर आपको intel i5 iris xc के यहां पर नुम्रीक पैड में दीगा है काफी जादा टेक्टाइल डिजाइन है और आल की ट्रेवल काफी जादा अच्छा है मैंने आपर टाइपिंग करके देखा यहां पर रंग भेद किया है ब्लू कलर में आपको फिंगर्प्रिंट रीडर देखनों को नहीं मिलेगा वही आप सिल्वर कलर वाला वाला विरियंट लेंगे तो वहां पर आपको फिंगर्प्रिंट रीडर देखनों मिल जाएगा तो एक नजर पोर्ट में एक HDMI 2.1 का पोर्ट दिया गया इससे मैग्जियम 4K 120Hz तक डिस्प्ले आउट पूट ले पाएंगे एक USB 3.2 Gen2 Type-C पोर्ट यहां पर आप डेटा ट्रांसफर के सांसाथ पावर डिलरी और डिस्प्ले पोर्ट के फॉर्म में भी यूज कर पाएंगे और यहां पर आप अपने लेप्टाप को टाइप-C पोर्ट से भी चार्ल्ज कर पाएंगे मैंने चार्ल्ज करके देखा है और प्रॉपरली चार्ज हो रहा था तो यह काफी जादा आपके लि देखना हो मिल जाता है तो दोस्तों कर लेते हैं यह एच्पी पूइलन 14 का बूट टेस्ट भाई साब यह लेप्टाप का डिस्प्ले अती सुन्दर 14 इंच का फूल एजडी IPS पैनल के साथ मल्टी टच इनेबल डिस्प्ले देखना हो मिल जाता है 250 निट्स का पीक ब्राइ मैं क्या ही बोलू है मल्टी टच मिन सब टैप के फॉर्म में यूज कर सकते हैं वर्टीकल फॉर्वर्ट में भी एज़ा टैब यूज कर सकते हैं मतलब यूजर में कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है और इस लेप्टाप तो डेफिनेटली यूज ही कर पाएंग यार यूज अबिलेटी में कोई शीमानी है आप कमेंड जैसा चाहें लेट की उसकरना सो की उसकरना बैट की उसकरना जैसे उसकरना वैसे कीजिए और टच रिस्पॉंस काफी ज्याद अच्छा है लाइक आप यूपी एस्टी के एस्पी रेंट है दैन आपको नोट्स में करना है आई इलेस्ट्रेटर में वर्क करने देन इन दिस वेड़ाइब एच्पी वोईलन 360 विल बीड़ गूड ऑप्शन फॉर अब देख पा रहे हूंगे जब मैं स्टाइलस से नोट्स बना रहा हूं तो रिस्पॉंस काफी ज्याद अच्छ है और वन मोर गूड तिंग ये स्टाइ राइड बटन को एज़ा अंडू यूज़ कर सकते हैं मैंनी मोर ऑप्शन्स अर अविलेबल एंड अच्छी बात ये स्टाइलस प्रेसर संसेटिविटी भी सपोर्ट करता है लाइक आप ज्यादा प्रेसर देंगे तो डार्क लिखाएगा एंड लाइट प्रेसर में लाइ यहाँ पर 720 पिक्सल के HD webcam देखनों मिलता है विद डूल एरे इंटीग्रेटेड माइक्रोफोन प्राइवीश सटर मिसिंग है देखते हैं कैसे इसका वेबकेम क्वालिटी तो काफी जादे डिसेंट लग रहे हैं यहाँ पर आपको एच्पी वालों ने लाइट ओन का उप सब्सक्राइब देखनों मिला इस पर नॉन डेडिकेटेड ग्राफिक्स लेप्टॉप पीसी मांक 10 कभी स्कोर डिसेंट है 4872 मतलब आप अराम से मल्टी टास्किंग कर पहेंगे कई ऐसे परसन रहते हैं जिनको ब्लेंडर में वक करना रहता है उनके लिए ब्लेंडर का वेंचपाक मौंच्टर में 51 सेंपल पर मिनट जंक्स्वाप में 23 सेंपल पर मिनट एंड क्लास्रूम में 18 सेंपल पर मिनट यह कुछ एनिमेशन डाले और हलका फुलका कलर ग्रेडिंग किया देन फैनली मैंने एक्सपोर्ट किया तो दो से तीन मिनट ले लिया रेंडर करने में और ठीक है टाइम क्योंकि जब हम 4K 30fps के मल्टीपल लेर्स वाले फाइल रेंडर करते हैं तो टाइम लगी जाता है और मै टैबलेट फॉम में भी रख की यूज कर पाएंगे सभी जो फंक्शन सा अदोबी प्रीमियर प्रो के वो प्रॉपर वर्क कर रहा है तो अच्छी बात ये लप्टॉप में टू सेंसर दखनो मल जाता है वन इस एक्सलरोमेटर एंड अधर इस जाइरो इसकोप सेंसर इससे हम एसफार्ट गेम के लिए यार काफी अच्छा रिस्पांस रहा है और हर टाइम हम जीतते ही गए देन हाओ वी कन फॉर्गेट गेमिंग टेस्ट फर्स्ट गेम मैंने जीटीए फाइप प्ले किया इन फूल एच्ड रिजॉलेशन और वही जो डिफॉल्ट सेटिंग रहत है लेकिन 30 fps मिर रहा था मैंने 40 प्लस fps तो इसले एक्सपेक्ट किया था क्योंकि 16 GB का रहा है बाकी वही टीडीपी भी कम है और ओनली 18 वाट का टीडीप है क्योंकि यूज सीरीज का प्रोसेसर है और आप अराम से यहां पर कैस्वल गेमिंग कर पाएंगे वही आप 25-200 fps एजली देखनों मिर रहा था और वेलोरेंट में परफोर्मेंस अच्छा रहा है दूट देशीप्यू इंटेंसीव तक मेंटेन था तक मेंटेन था आप नॉर्मल ब्राउजिंग करते हैं या कंटेंट कंसुमिंग करते हैं तो आपको अराम से 5-6 गंटे का इजली बैटरी वेकप देखनों मिलेगा आप हैवी टास्क्त करते हैं लाइक वीडियो एडिटिंग गेमिंग देन 2-3 गंटे का यह बैटरी वेकप आप एक्सपे सिरीज में यह मिसिंग रहता है या सो वेल गाइस यह था है एच्पी पॉइलन 14 का डीटेल रिवू आई होप आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गया होंगे सो डेफिनेटल आप यह लेप्टॉप के साहाँ जा सकते हैं अगर आपको बजट है बच्शेटर हजार के आसपास तो आप अराम से कर पाएंगे और पॉइलन सेरीज है तो बिल्ड तो काफी अच्छा रहते ही है दिक्कत वाली कोई बात नहीं है और इसका एक और विरियंट आता है जो सिल्वर कलर में रहता है एच्पी पॉइलन 14 EK0084TU वहाँ पर आपको फिंगर प्रिंट रीडर का भी सपोर्ट देखनों मिल जाएगा एस सच मेरे को एक लैप्टॉप में कोई भी कॉंस देखनों नहीं मिला अगर 100% SLGB के कलर के मिट देते तो काफी सही लैप्टॉप रहता है क्योंकि content creation के लिए best हो जाता ना सो सभी models के best bank link आपको description में देखनों मिल जाएगा along with that आप view product वा कर दो